आज मैं जो आपको दिखाने वाला हूँ आपके होश उड़ा कर रखने वाला है अब मैं आप सभी को लेकर चलने वाला हूँ दुनिया के पाँच ऐसे सबसे बड़े बांदों की सेर कराने जो कि सभी डैम के बड़े पापा कहलाते हैं आज किस लिस्ट में नमबर पाँच पर आने वाला डैम है तर्की अटेंडर या कारा बाबा बांद तर्की की यूफरेंट्स नदी पर बना गया डैम है अटाटूर्क डैम को बिजली पैदा करने के लिए बना गया था और इसे के साथ ये हमारे लिस्ट में नमबर पाँच पर लिया जाता है इसका रिजर्वाइर इतना बड़ा है तो आप सामने भी देख सकते हो बिलकुल एक समुद्र जैसा आपको ये जानकर हैरान हुई कि ये दुनिया का सबसे ज्यादा बिजली पैदा करने वाला बांध बन चुका है और पानी स्टोर करने के नाम पर पांच वे स्थान पर आता है अगर यह बोला जाएक इसका कंस्ट्रक्शन सिर्फ फर्स बिजली बनाने के लिए किया गया है तो बुरा नहीं होगा पर उसके साथ साथ ये पानी भी इतना ज्यादा होल्ड करके रख सकता है किसे मुझे अपनी लिस्ट में नमबर पांच पर शामिल करना पड़ा ये लगबग 49 किलोमेटर क्यूबिक पानी स्टोर कर सकता है और कितना बड़ा तो है ये आप सभी आपके स्क्रीन पर देखी सकते हैं तो नमबर तीन पर आ जाता है समारा डैम रश्या परश्यकी वोलगा नदी पर बना गया समारा डैम दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा डैम है ये देखने में बहुत बड़ा और बहुती ज्यादा बड़ा दिखता है और आप तो सामने भी देख सकते हैं इसे बनाने का मकसद दोनों बिजली बनाने का और पानी बचाने का था और सन 1997 में इसे बना कर कंप्लीट कर दिया गया था आज ये लगबग 57.3 किलोमेटर क्यूबिक पानी रोख सकता है वेनेजुएला की करूनी नदी पर बनाय गया डैम विशु का दूसरा सबसे बड़ा बांध है ये हाइडरो इलेक्टिसिटी बनाने और पानी को स्टोर करके रखने में मकसद से बनाय गया था और आपको जानकर हैरानी होगी कि ये 135 क्यूबिक किलोमेटर पानी स्टोर करके रख सकता है जी हाँ यानि कि हमारे पिछले वाले बांध के दोगने से भी ज्यादा इसका कंस्ट्रक्शन सन 1978 में कंप्लीट कर लिया गया था तब तो ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा बांध कहलाता था पर आप दूसरी नमबर पर आता है नमबर एक आश्वन डैम एजिप्ट नील नदी पर बनाय गया आश्वन डैम एजिप्ट का सबसे बड़ा डैम Egypt ही नहीं पूरी दुनिया का सबसे बड़ा डैम है नीन नदी के बारे में आपको बता दू कि दुनिया की सबसे लंबी नदी कहलाती है और उस पर दुनिया का सबसे बड़ा बांध इसका construction सन 1970 में complete कर लिया गया था और तब से दुनिया का सबसे बड़ा बांध कहलाता है। दरसल एजिप्ट में बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है। जिस वज़े से पानी की कमी आम बात है। और इसी वज़े से बना गया विद्यूत की साथ साथ ये बहुत ज्यादा पानी स्टोर करके रखता है। ये तकरीबन 140 किलोमीटर क्योबिक पानी स्टोर करके रख सकता है। और इसी की साथ विश्यू का सबसे बड़ा बांध बन जाता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आयो तो लाइक कीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।